नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? और आप सभी लोगों की तैयारी कैसी चल रही है ज़रूर बताइए। और सीरीज़ कैसी लगती है आप सभी लोगों को, जो भी मैं Questions आपको देता हूँ, अच्छा लगे तो भी बताइए, बुरा लगे तो भी बताइए, क्योंकि अगर अच्छी होगी तो बहुत अच्छी बात है, अगर अच्छी नहीं होगी तो और उसको मैं अच्छा बनाने का पूरा प्रयास करूँगा कि जो आपके आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए और ही बेटर हो, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में टच करें मेरी वीडियो से। तो इसी के साथ, इसी जोश और जुनून के साथ कुछ लाइनें हैं कि क्यों डरे ज़िंदगी में क्या होगा, कुछ नहीं होगा तो तजुर्बा होगा। तो शुरू करते हैं आज की सीरीज। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने, किस विख्यात हॉकी खिलाड़ी द्वारा गोल्डन हैट्रिक पुस्तक लिखी गई? तो किसके द्वारा गोल्डन हैट्रिक पुस्तक लिखी गई थी ये? तो इसका जो राइट आंसर होगा Balbir Singh is a right answer. अब बलबीर सिंह एक भारतीय हॉकी खिलाड़ी थे और वह तीन बार के ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता भी थे, बलबीर सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, ये क्वेश्चन दो हज़ार इक्कीस में आया है पीजीटी में, यूपी पीजीटी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, प्रथम बार एस्ट्रोटर्फ पर हॉकी मैच किस ओलंपिक में संपन्न कराया गया? तो जो फर्स्ट टाइम हॉकी का जो मैच खेला गया ओलंपिक में एस्ट्रोटर्फ पर, कब आयोजित हुआ और कहाँ पर? तो ये आयोजित हुआ था मॉन्ट्रियल में, और किस समय? उन्नीस सौ जो छिहत्तर ओलंपिक में यह आयोजित कराया गया था मॉन्ट्रियल में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ के अनुसार जुलाई दो हज़ार उन्नीस तक एक अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच की अवधि कितनी होती है? तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के अकॉर्डिंग जुलाई दो हज़ार उन्नीस तक जो मैच अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच की अवधि कितनी होती थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा option D is a right answer, sixty minute, कुल साठ मिनट तक होती थी। पंद्रह पंद्रह मिनट के कुल कितने क्वार्टर होते हैं? चार क्वार्टर होते हैं। पंद्रह पंद्रह मिनट के चार क्वार्टर होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। और इससे पहले क्या होता था, पैंतीस पैंतीस मिनट के होते थे, लेकिन अब जो होता है प्रेजेंट टाइम में यह sixty minute. Next question, Rangaswamy cup किस खेल से संबंधित है? तो जो रंगास्वामी कप है ये किस खेल से संबंधित है? तो स्वाभाविक सी बात है, हम लोग हॉकी से क्वेश्चन पढ़ रहे हैं तो हॉकी से ही संबंधित होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा hockey is a right answer. ये भी क्वेश्चन UPTGT 2019 में, 2011 में, 21 में, D triple S B P G T में, 2013 में आ चुका है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों और सीरीज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। हाँ, थोड़ा सा और जान लेते हैं रंगास्वामी कप, ये इसकी पहली बार शुरुआत कब हुई थी? तो जो फर्स्ट टाइम इसकी शुरुआत हुई थी 1928 में इसकी पहली बार शुरुआत की गई थी और इसे इंटर प्रोविंशियल प्रतियोगिता भी कहते हैं। और जो ये कप होता है रंगास्वामी कप, इसमें जो क्वालिफाई करता है वह ओलंपिक में चुना जाता है। और सबसे पहला कप जो है वो यूनाइटेड प्रोविंशियल ने जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। हॉकी गोल के ब्लैक बोर्ड की ऊंचाई है। क्वेश्चन पूछ रहा हॉकी गोल के ब्लैक बोर्ड की ऊंचाई है। तो हॉकी गोल में जो ब्लैक बोर्ड होता है, अब कहेंगे ब्लैक बोर्ड क्या होता है, तो ब्लैक बोर्ड उसे कहते हैं जो हॉकी का जो गोल पोस्ट होता है, गोल पोस्ट में जो पीछे की जो आपने देखा होगा, केयर किया होगा, जो हॉकी से प्लेयर होंगे वो लोग जानते होंगे, और अगर आपने हॉकी खेला होगा तो ज़रूर जानते होंगे। तो जो पीछे जो बोर्ड लगा होता है वो उसी को लकड़ी का होता है, उसको हम लोग ब्लैक बोर्ड कहते हैं। तो उसकी जो ऊंचाई कितनी होती है, हाइट पूछा है उसकी हाइट, ठीक है, तो हाइट कितनी होती है, इसकी जो हाइट होती है वो 18 इंच होती है, 18 इंच। ये भी क्वेश्चन UPTGT 2021 में पूछा जा चुका है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जरूर राइट डाउन करिए आप लोग अपने कॉपी पेपर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हॉकी के खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने। पूछ रहा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हॉकी के खेल से संबंधित है? तो देख लेते हैं कौन कौन सा खेल संबंधित है हॉकी के खेल से। तो जो ये बुली शब्द है ये किससे संबंधित है? ये हॉकी से संबंधित है बुली शब्द। ये भी क्वेश्चन UPTGT 2021 में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा हॉकी खेल से संबंधित नहीं है? क्वेश्चन पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द ये दिए गए, चार शब्द दिए गए हैं, वर्ड दिए गए हैं, कौन सा हॉकी खेल से क्या है संबंधित नहीं है पूछा गया है। तो हम देख लेते हैं कौन कौन सा खेल संबंधित नहीं है। ये बुली शब्द जो है ये भी किससे, हॉकी से संबंधित है, बुली भी संबंधित है। फ्री हिट भी हॉकी से हॉकी से संबंधित है और पेनाल्टी कॉर्नर भी किससे, हॉकी से संबंधित है। तो जो ये तीनों शब्द हैं ये हॉकी से संबंधित है। बाकी जो ये ऑफ साइड है, ऑफ साइड हॉकी से संबंधित नहीं है। ऑफ साइड ये किस खेल से संबंधित है? ये फुटबॉल से संबंधित है। किससे? फुटबॉल से संबंधित है ऑफ साइड।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हॉकी खेल में पेनाल्टी स्ट्रोक के आयोजन के दौरान अंपायर स्थिति लेता है। हॉकी खेल में पेनाल्टी स्ट्रोक के आयोजन के दौरान अंपायर स्थिति लेता है, कौन सी स्थिति लेता है? ये भी क्वेश्चन 2021 UPTGT में पूछा जा चुका है और ये क्वेश्चन विवादित भी रहा है। तो इसका क्या होगा आंसर? जो पेनाल्टी स्ट्रोक होता है वहां से होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और हाँ, पेनाल्टी स्ट्रोक के समय खिलाड़ी पुश, फ्लिप और स्कूप कर सकता है पर हिट नहीं कर सकता है। क्या क्या कर सकता है? पेनाल्टी स्ट्रोक से के समय खिलाड़ी पुश, फ्लिप और स्कूप कर सकता है, बट वह क्या कर सकता है? हिट नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 9 नंबर क्वेश्चन, भारत ने कितनी बार ओलंपिक में हॉकी स्वर्ण पदक जीता? तो भारत ने कितनी बार ओलंपिक में हॉकी स्वर्ण पदक जीता? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। कुल टोटल 8 बार हॉकी ने, हॉकी में भारत ने स्वर्ण पदक जीता है। और लास्ट टाइम कब जीता था इंडिया ने हॉकी में? नाइनटीन उन्नीस सौ अस्सी में मास्को ओलंपिक में इंडिया ने हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था। और 2021 जो ओलंपिक हुए थे उसमें हॉकी ने कौन सा पदक जीता था पुरुष हॉकी में? तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर इसके आंसर आप सभी लोग बताइए कि हाँ <clears throat> कौन सा पदक जीता था। और मैं आपको इसी के साथ बताते चल रहा हूँ कि किस किस समय हॉकी में जीता था इंडिया ने स्वर्ण पदक। 1928, 1932 में भी जीता था, फिर उसके बाद 1936, 1948 में भी जीता था और 1952, 1956, 1964 और 1980 में। तो कुल कितने हो गए? ये लास्ट टाइम जीता था इंडिया ने मास्को ओलंपिक में। 1 2 3 4 5 6 7 और 8, कुल टोटल 8 बार इंडिया ने हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
जरूर राइट डाउन करिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज है। लेडी रतन टाटा ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो जो लेडी रतन टाटा ट्रॉफी है ये किस खेल से संबंधित है? तो ये भी हॉकी से संबंधित है। Lady Ratan Tata trophy hockey से संबंधित है। ये भी क्वेश्चन NVS TGT 2016 में और TGT 2009 2021 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। लेडी रतन टाटा ट्रॉफी जो है वो हॉकी महिला के लिए है, जिसकी शुरुआत कब से हुई थी? तो इसकी शुरुआत जो हुई थी 1947 और 48 में स्टार्ट हुई थी। कहाँ से? मुंबई में हुई थी। कहाँ से? मुंबई में। और इसकी जो फर्स्ट टाइम की जो विनर थी वो मुंबई ही विनर, विनर थी। विनर कौन थी? फर्स्ट टाइम ये मुंबई ही थी इसकी विनर भी। <clears throat> और थोड़ा सा देख लेते हैं हॉकी में जो महिलाओं के लिए महत्वपूर्ण टूर्नामेंट्स कौन-कौन होते हैं। ये विश्व कप होता है, फेडरेशन कप होता है, लेडी रतन टाटा कप होता है और रंगा स्वामी कप। ये भी जो कप हैं ये महिलाओं से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग दोस्तों। इंपॉर्टेंट सीरीज है बहुत ही। प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाली हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। सिंधिया गोल्ड कप से संबंधित है, तो, तो जो सिंधिया गोल्ड कप है किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है हॉकी से संबंधित है सिंधिया गोल्ड कप। ये भी क्वेश्चन UPTGT 2016 में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, 12 नंबर क्वेश्चन, हॉकी मैच का प्रारंभ कैसे होता है? तो जो हॉकी मैच का जो प्रारंभ होता है वो किससे होता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा, चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने, पीछे पास देकर होता है, बैक पास देकर हॉकी मैच का जो प्रारंभ होता है वो होता है। ये भी क्वेश्चन UPTGT 2010 और 2016 में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय कप्तान को ओलंपिक के दौरान पहली बार जीत के स्टैंड पर चढ़ने का अवसर मिला था? वह कौन सा भारतीय कप्तान थे जिनको ओलंपिक के दौरान पहली बार जीत के स्टैंड पर चढ़ने का अवसर मिला? तो वो थे जो, वो जयपाल सिंह थे। कौन थे? जयपाल सिंह। और इनको फर्स्ट टाइम 1928 ओलंपिक में, 1928 ओलंपिक में इनको फर्स्ट टाइम अवसर प्रदान किया, अवसर मिला। क्यों? क्योंकि फर्स्ट टाइम हॉकी में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था इंडिया ने।
और मैं एक चीज़ बता दूं आपको, 1928 से 1956 तक लगातार ओलंपिक खेलों में इंडिया ने क्या की, स्वर्ण पदक जीता, लगातार कंटिन्यूअस गोल्ड जीता इंडिया ने। तब से आज तक कभी इंडिया जल्दी गोल्ड नहीं जीत पाई 1980 के बाद। Next time, hockey match, hockey में कॉर्नर हिट कहाँ से ली जाती है? तो हॉकी का जो मैच होता है वो कॉर्नर हिट कहाँ से ली जाती है? 14, इसका जो राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने, बैक लाइन, सेंटर लाइन, 25 गज रेखा और गोल लाइन। ओके, तो इसका जो राइट आंसर होगा, जो विरोधी टीम होती है, जो कोने के जो झंडे होते हैं वहाँ से लिया गया एक फ्री हिट होता है, जिसके बाद बचाव दल ने गेंद को बैक लाइन के पीछे से मारता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हॉकी मैच, हॉकी मैदान में 23 मीटर क्षेत्र कौन सा है? तो हॉकी का जो मैच होता है, जो ग्राउंड होता है, उसमें 23 मीटर जो एरिया होता है वो क्या होता है? 23 मीटर एरिया। तो ये जो एरिया होता है वो होता है 22.90 मीटर इंटू 55 मीटर होता है। और जो हॉकी का जो मेजरमेंट होता है वो होता है 91.4 मीटर टू 55 मीटर ये होता है। यानी इसको हम बोल सकते हैं कितना, 60 गज से 100 गज। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय किंवदंती हॉकी खिलाड़ी ध्यानचंद का उपनाम क्या था? तो जो भारतीय हॉकी खिलाड़ी थे ध्यानचंद, इनका उपनाम क्या था सभी लोगों को मालूम होगा। अक्सर एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, UPTGT 2016 में एक क्वेश्चन आ भी चुका है। तो उनका जो उपनाम क्या था, इनको हॉकी का जादूगर के नाम से इनको जानते थे। Next question, very very important series दोस्तों। भारत का राष्ट्रीय खेल है, तो जो भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो भारत का जो राष्ट्रीय खेल है ये हॉकी है। हाँ, लेकिन अगर आप आरटीआई मांगेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से तो आपको हॉकी भी नहीं मिलेगा। तो आप एक बार कह भी सकते हैं कि भारत का कोई भी राष्ट्रीय खेल नहीं है, बट आपको बुक्स में बहुत सारी जगहों पे आपको मिलेगा कि भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है। तो भारत का जो राष्ट्रीय खेल है वो हॉकी है। 18 नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
बुली किस खेल से संबंधित है? क्वेश्चन पूछ रहा है बुली किस खेल से संबंधित है? तो बुली जो संबंधित है वो हॉकी से संबंधित है। बुली खेल, बुली जो शब्दावली है वो किससे संबंधित है? हॉकी से। ये भी एलटी ग्रेड में क्वेश्चन आ चुका है 2018 में, UPTGT 2016 में भी आ चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं 19 नंबर क्वेश्चन, हॉकी की गेंद का अधिकतम वजन इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो जो हॉकी की जो बॉल होती है, गेंद होती है, किससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए? तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? ये भी क्वेश्चन UPTGT 2004 में आ चुका है और 2019 NVS में भी आ चुका है क्वेश्चन। तो इसका जो राइट आंसर होगा 163 ग्राम, इससे अधिक इसका नहीं होना चाहिए वेट, भार। और हॉकी का जो गेंद का जो वजन होता है वो 156 टू 163 ग्राम होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 20 नंबर क्वेश्चन, फील्ड हॉकी में पेनाल्टी कॉर्नर के दौरान, फील्ड हॉकी में पेनाल्टी कॉर्नर के दौरान गोलकीपर सहित कितने रक्षक खिलाड़ी अपनी गोल रेखा के पीछे खड़े होंगे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फील्ड हॉकी में पेनाल्टी कॉर्नर के दौरान गोलकीपर सहित कितने रक्षक खिलाड़ी अपनी गोल रेखा के पीछे खड़े हो सकते हैं? तो कितने खड़े हो सकते हैं? 20 का राइट आंसर कितना होगा? टोटल 5 खिलाड़ी होंगे वे खड़े हो सकते हैं। इसका राइट आंसर होगा 5 प्लेयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 21 नंबर क्वेश्चन, हॉकी में पेनाल्टी शूट आउट का समय है। तो जो हॉकी में जो पेनाल्टी शूट आउट का जो टाइमिंग क्या होता है? 21 का, 21 का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका जो राइट आंसर होगा option C is a right answer, 8 second के अंदर पेनाल्टी शूट आउट करना होता है। ये भी क्वेश्चन आ चुका है डायट 2014 में, राजस्थान में भी आ चुका है, थर्ड ग्रेड और सेकंड ग्रेड दोनों में क्वेश्चन आ चुका है। जरूर राइट डाउन करिए आप लोग। हॉकी में जो पेनाल्टी शूट आउट होता है वो 8 सेकंड के अंदर करना होता है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, विश्राम संक्रमण काल का उद्देश्य होता है। तो जो विश्राम संक्रमण जो होता है, जो में बीच में जो टाइमिंग मिलता है उसका मतलब क्या होता है? उसका मतलब ये होता है रिकवरी हमें प्राप्त करना होता है, जिससे खिलाड़ी को पुनः क्या हो सकते है, ऊर्जा मिल सके और अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे सके खिलाड़ी। तो इसका जो राइट आंसर होगा रिकवरी प्राप्त करना। नेक्स्ट क्वेश्चन 23 नंबर क्वेश्चन, हॉकी विश्व कप हॉकी पुरुष प्रारंभ हुई। तो हॉकी का जो विश्व कप है वो कब प्रारंभ हुआ? तो ये प्रारंभ हुआ था 1971 में प्रारंभ हुआ था। और हॉकी का जो फर्स्ट फर्स्ट टाइम जो आयोजन हुआ वो कहाँ पे हुआ? बार्सिलोना में हुआ। कहाँ पे? बार्सिलोना में। कहाँ बार्सिलोना? कहाँ? स्पेन में। स्पेन 1971 में। और इसका जो प्रथम विनर जो था हॉकी विश्व कप का, फर्स्ट टाइम विनर कौन था? ये पाकिस्तान था। कौन? पाकिस्तान था, जिसने किसको? स्पेन को क्या किया था? पराजित किया था। किसको? स्पेन को। और पाकिस्तान सबसे ज़्यादा विनर है हॉकी वर्ल्ड कप का, कुल टोटल चार बार है। कितना? चार बार। अक्सर ये भी क्वेश्चन पूछा पूछता है पाकिस्तान सबसे ज़्यादा विनर कौन है, तो ये चार बार सबसे ज़्यादा पाकिस्तान विनर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, भारतीय हॉकी के इतिहास में हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? तो जो हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है, अभी हम लोग ऊपर एक क्वेश्चन रिपीट कर चुके हैं, तो ये कहा जाता है मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है, हॉकी का जादूगर कहा जाता है। और जिनका उपनाम है हॉकी का जादूगर, इनका जो जन्म हुआ था 29 अगस्त 1905 को हुआ था। 29 अगस्त दो हज़ार, सॉरी, 1905 को हुआ था। कहाँ पे हुआ था? इलाहाबाद में हुआ था। और 1928 के ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम द्वारा पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने पर ध्यानचंद को क्या कहा गया? हॉकी विजार्ड के खिताब से इनको क्या किया गया? अलंकृत किया गया। और इनको मेजर ध्यानचंद को 1956 में पद्म भूषण से सम्मानित भी किया गया। और इनका जो 3 दिसंबर 1979 को इनका क्या हो गया? निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, 25 नंबर क्वेश्चन, हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद की आत्मकथा है। तो जो हॉकी के जादूगर हैं मेजर ध्यानचंद, इनकी आत्मकथा क्या है? तो इनकी जो आत्मकथा है वो है गोल। 25 नंबर क्वेश्चन है, इनकी आत्मकथा का नाम क्या है? गोल। और एक चीज मैं बता दूं, भारत सरकार ने 1995 में, 1995 में इनके जन्म दिवस के रूप, जन्म दिवस को किस रूप में मनाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस, राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाता है, मनाया जाता है। राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में क्या किया जाता है? मनाने का निर्णय लिया और मनाया जाता है 29 अगस्त को। हर साल कितनी तारीख को मनाया जाता है? 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, हॉकी के मैदान में गोल पोस्टों के बीच कितनी दूरी होती है? तो जो हॉकी का जो मैदान होता है तो जो गोल पोस्ट होते हैं उसके बीच में कितनी दूरी होती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ये 3.6 मीटर इसकी क्या होती है, डिस्टेंस होती है, जो दूरी होती है। थोड़ा सा और हॉकी के बारे में हम लोग जान लेते हैं। हॉकी मैदान की लंबाई कितनी होती है? तो जो लंबाई होती है ये होती है 91.40 मीटर होती है। अगर गज में पूछ दिया जाए तो कितनी होती है, 100 गज होती है। और चौड़ाई जो होती है जिसको विड्थ बोलते हैं, चौड़ाई होती है कुल 55 मीटर होती है। और गज में पूछ दिया तो कितना होती है, 60 गज होती है। और जो गोल पोस्ट होते हैं, गोल पोस्ट पूछ दिया जाता है तो 3.6 मीटर होता है, या 4 गज बोल सकते हैं, या फिर बोल सकते हैं 12 फीट, 4 गज या फिर 12 फीट। ओके। और गोल पोस्ट की जो हाइट होती है, ऊंचाई जो होती है वो होती 2.14 मीटर होती है, या फिर 7 फीट होती है। कितनी, 7 फीट। और जो गोल पोस्ट के साइड बोर्ड होती है उसकी लंबाई कितनी है? जो, जो गोल पोस्ट होता है, गोल पोस्ट में साइड बोर्ड की लंबाई कितनी होती है? तो ये होती है 2.14 मीटर होती है, या फिर 7 फीट होती है। और जो साइड बोर्ड की लंबाई कितनी होती है, 1.22 मीटर होती है, या फिर 4 फीट होती है। और जो गोल पोस्ट के साइड बोर्ड की ऊंचाई कितनी है, ऊंचाई कितनी है? तो जो साइड बोर्ड की ऊंचाई होती है वो होती है 46 सेंटीमीटर होती है। और जो गोल पोस्ट के बैक बोर्ड की लंबाई कितनी है, जो बैक बोर्ड होता है उसकी लंबाई होती है 3.66 मीटर, या फिर बोल सकते हैं हम लोग 4 गज बोल सकते हैं, 4 गज होती है। और जो साइड बोर्ड, साइड बोर्ड का जो रंग होता है किस कलर होता है, क्वेश्चन पूछ देता है, बोर्ड का कलर किस कलर का होता है, तो होता है काला कलर का होता है, ब्लैक कलर का होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 27 नंबर क्वेश्चन। मैं चाहता हूं दोस्तों कि अगर हॉकी से क्वेश्चन आए ना तो एक क्वेश्चन छूटे नहीं, आप लोग उसको फुल फाइनल करें, एकदम क्लियर करें, कोई डाउट ही नहीं रहे। हॉकी से अगर क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है तो। प्रथम भारतीय जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय हॉकी एम्पायर होने का गौरव प्राप्त है, वह कौन से भारतीय हैं जिनको हॉकी मैच में क्या अंपायरिंग करने का गौरव प्राप्त हुआ, कीर्तिमान प्राप्त हुआ? तो वो हैं पंकज गुप्ता।
कौन है? पंकज गुप्ता इसका राइट आंसर होगा। पंकज गुप्ता का उपनाम क्या कहा जाता है? इनको मिस्टर हॉकी के नाम से जाना जाता है। मिस्टर हॉकी के नाम से इनको जाना जाता है। ये भी क्वेश्चन UPTGT 2003 में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 28 नंबर क्वेश्चन, लाल बहादुर शास्त्री कप किस खेल से संबंधित है? तो जो लाल बहादुर शास्त्री कप है ये किस खेल से संबंधित है? तो ये भी किससे संबंधित है? हॉकी से संबंधित है लाल बहादुर शास्त्री कप। तो लाल बहादुर शास्त्री कप की जो शुरुआत हुई थी ये 1991 में प्रारंभ हुई थी। कब? 1991 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, हॉकी खेल में हरा कार्ड किस प्रकार का संकेत दिया जाता है? तो जो हॉकी खेल में जो हरा कार्ड होता है वो किस प्रकार का संकेत दिया जाता है? ये भी क्वेश्चन UPTGT 2011 में, 1999 में आ चुका है। तो किस प्रकार का संकेत दिया जाता है हॉकी कार्ड का? ऑप्शन देख लेते हैं, चेतावनी का, निलंबन का, खेल के से बाहर होने का, खिलाड़ी बदलने का। तो ये जो इसका जो राइट आंसर होगा ये होता है चेतावनी का। किसका? चेतावनी का। जो हरा कार्ड होता है वो किसका संकेत होता है? चेतावनी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, हॉकी वर्ल्ड कप कब कब आरंभ करने वाला देश है? तो हॉकी का जो वर्ल्ड कप है उसको प्रारंभ करने वाला कौन सा देश, कौन सा देश है? आप सभी लोगों को मालूम होगा। इसका जो आरंभ हुआ था वो कहाँ से? हॉलैंड से हुआ था। और इसका जो हॉकी का विश्व कप प्रतियोगिता की जो शुरुआत हुई थी 1971 में हुई थी। और इसका आरंभ स्पेन की राजधानी कहाँ से हुई थी? बार्सिलोना से यह प्रारंभ हुआ था। और जो और 1973 में दूसरी विश्व कप हॉकी प्रतियोगिता कहाँ पे हुई थी? नीदरलैंड, हॉलैंड में संपन्न हुई थी। और जिसका विजेता कौन था? नीदरलैंड था। और उपविजेता कौन था? वो भारत था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 31 नंबर क्वेश्चन, हॉकी खेल की अवधि होती है। तो जो हॉकी जो खेल होता है उसकी अवधि क्या होती है, टाइमिंग होती है? पहले भी क्वेश्चन में बता चुका हूं। तो इसका जो राइट आंसर होगा option A is right answer, 60 minute होती है इसकी अवधि। कुल कितने होते हैं? 15-15 मिनट के कितने होते हैं? 4 क्वार्टर होते हैं, 15 2 15 10 मिनट फिर रेस्ट है, फिर 15 2 15। ओके, 15-15 मिनट के कुल कितने होते हैं? 4 क्वार्टर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंदिरा गांधी गोल्ड कप प्रतियोगिता संबंधित है। तो जो इंदिरा गांधी गोल्ड कप प्रतियोगिता है ये किससे संबंधित है? तो ये हॉकी से संबंधित है, इंदिरा गांधी गोल्ड कप प्रतियोगिता। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक हॉकी खेल का जन्मदाता है। तो जो आधुनिक, जो प्रेजेंट टाइम में हॉकी हो रही है उसका जन्मदाता कौन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ये इंग्लैंड है, इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग दोस्तों। 34 नंबर क्वेश्चन, हॉकी खेल में कितने निर्णायक होते हैं? तो जो हॉकी खेल में कितने निर्णायक होते हैं? टोटल दो निर्णायक होते हैं हॉकी खेल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, धनराज पिल्ले किस खेल से संबंधित हैं? तो जो धनराज पिल्ले जी हैं ये किससे संबंधित है? ये हॉकी से संबंधित है। ये क्वेश्चन UPTGT 2009 2010 में आ चुका है। और बता दें धनराज पिल्ले के बारे में, यह तेज तर्रार खिलाड़ी थे प्रसिद्ध धनराज पिल्ले पिल्ले जी। और 1998 में बैंकॉक एशियाई खेलों में और भारत ने कितना 32 साल बाद ये स्वर्ण पदक जीता था एशियाई खेलों में 1998 में बैंकॉक में, इन्हीं की बदौलत, किसकी बदौलत? धनराज पिल्ले जी की बदौलत जीता था। और धनराज पिल्ले जी को 1995 में, उन्नीस सौ पंचानवे में इनको क्या मिला? अर्जुन अवार्ड मिला, अर्जुन अवार्ड। और इनको 1999 2000 के लिए इनको कौन सा अवार्ड मिला? राजीव गांधी, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला। और 1999 में ही, 1999 में ही इनको के के बिरला पुरस्कार भी दिया गया। और सन 2001 में इनको पद्मश्री भी से सम्मानित किया गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। 36 नंबर क्वेश्चन, पेनाल्टी स्ट्रोक किस खेल से संबंधित है? तो जो पेनाल्टी स्ट्रोक है शब्द, ये किससे संबंधित है? ये हॉकी से संबंधित है। पेनाल्टी स्ट्रोक शब्द हॉकी से संबंधित है। तो पेनाल्टी जो स्ट्रोक होता है, आक्रमण करने वाले खिलाड़ी के द्वारा गोल रेखा के मध्य से सात मीटर की दूरी से लिया जाता है, सात सॉरी सात गज की दूरी से लिया जाता है पेनाल्टी स्ट्रोक। कितना? सात गज की दूरी से पेनाल्टी स्ट्रोक लिया जाता है। और एक चीज मैं बता देता हूं आपको, पेनाल्टी स्ट्रोक के समय ना खिलाड़ी पुश फ्लिप और स्कूप कर सकता है। क्या क्या कर सकता है? पुश कर सकता है, फ्लिप कर सकता है और स्कूप कर सकता है, पर खिलाड़ी कभी भी हिट नहीं कर सकता है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पेनाल्टी स्ट्रोक के समय खिलाड़ी क्या नहीं कर सकता है, तो खिलाड़ी जो है वो हिट नहीं कर सकता है। बाकी वो क्या क्या कर सकता है? पुश कर सकता है, फ्लिप कर सकता है और स्कूप कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। 37 नंबर क्वेश्चन, हॉकी के वर्तमान स्वरूप का जन्म कहाँ हुआ? तो जो हॉकी का जो वर्तमान स्वरूप है इसका जन्म कहाँ पे हुआ? इसका राइट आंसर होगा इंग्लैंड से हुआ है इसका हॉकी के स्वरूप का जन्म। 2009 UPTGT में आ चुका है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Azlan Shah hockey Azlan Shah cup प्रतियोगिता संबंधित है। तो जो अजलन शाह कप प्रतियोगिता किससे संबंधित है? UPTGT 2009 में आ चुका है क्वेश्चन है। यह हॉकी से संबंधित है अजलन शाह कप प्रतियोगिता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। हाँ, एक चीज़ और थोड़ा सा बता देता हूँ मैं आप लोगों को, सुल्तान अजलन शाह हॉकी कप यह इसकी शुरुआत कहाँ से हुई? तो इसकी जो शुरुआत हुई थी 1983 में हुई थी, द्विवार्षिक प्रतियोगिता के रूप में हुई थी। और सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया 10 बार इसका कौन रहा है? विजेता रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 39 नंबर क्वेश्चन, पेनाल्टी स्ट्रोक लेते समय किस कौशल का खिलाड़ी प्रयोग नहीं कर सकता? अभी मैंने ऊपर आपको बताया है किस कौशल का खिलाड़ी प्रयोग नहीं कर सकता है, तो हिट का प्रयोग नहीं कर सकता है, बाकी ये पुश कर सकता है, फ्लिप कर सकता है और स्कूप कर सकता है खिलाड़ी। UPTGT 2010 में क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, 40 नंबर क्वेश्चन, महाराजा रणजीत सिंह स्वर्ण कप किस खेल से संबंधित है? तो जो महाराजा रणजीत सिंह स्वर्ण कप है ये भी हॉकी से संबंधित है। और थोड़ा सा मैं बता देता हूँ आपको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। Maharaja Ranjit Singh gold cup hockey से संबंधित है। सिंधिया गोल्ड कप आप लोग राइट डाउन कर सकते हैं, सिंधिया गोल्ड कप हॉकी से संबंधित है। नेक्स्ट है गुरु तेग बहादुर अखिल भारतीय स्वर्ण कप, गुरु तेग बहादुर अखिल भारतीय स्वर्ण कप ये भी किससे संबंधित है? हॉकी से संबंधित है। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है मुर्गु, मुर्गप्पा, मुर्गप्पा गोल्ड कप क्या है?
मुरुगप्पा गोल्ड कप ये किससे संबंधित है? ये भी हॉकी से संबंधित है। और नेक्स्ट है टोनी एमर गोल्ड कप, ये भी किससे संबंधित है? टोनी एमर गोल्ड कप ये भी किससे संबंधित है? हॉकी से ही संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, 41 नंबर क्वेश्चन, हॉकी टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? क्वेश्चन पूछ रहा है हॉकी टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं। टीम पूछ रहा है, जब टीम पूछा जाए तो कितने खिलाड़ी कुल होते हैं? 16 खिलाड़ी होते हैं। और पूछ दे अगर कितने खिलाड़ी खेलते हैं तो कितने खिलाड़ी खेलते हैं? टोटल 11 खिलाड़ी खेलते हैं। प्लेइंग जो मेंबर होते हैं वो 11 होते हैं, लेकिन टीम पूछा जाए तो टोटल 16 खिलाड़ी होते हैं, 16 प्लेयर होते हैं, जिसमें 11 प्लेइंग मेंबर होते हैं और 5 सब्स्टिट्यूट होते हैं। क्या होते हैं? सब्स्टिट्यूट, जिनको स्थापन्न खिलाड़ी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 42 नंबर क्वेश्चन। सभी क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। हॉकी में पेनाल्टी कॉर्नर के बारे में कौन सा कथन सत्य है? क्वेश्चन पूछ रहा हॉकी में पेनाल्टी कॉर्नर के बारे में कौन सा कथन सत्य है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने। रक्षक खिलाड़ी द्वारा 25 गज के बाहर जानबूझकर फाउल किए जाने पर पेनाल्टी कॉर्नर, नहीं, गलत है ये भी। नेक्स्ट देते हैं, पेनाल्टी कॉर्नर लेते वक्त विरोधी खिलाड़ी डी के बाहर खड़े होते हैं। पेनाल्टी कॉर्नर लेते वक्त विरोधी खिलाड़ी कहाँ पे खड़े होते हैं? वो डी के बाहर खड़े होते हैं। यही इसका राइट आंसर है, बाकी ये गलत है, सी भी गलत है और डी भी गलत है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, 43 नंबर क्वेश्चन, हॉकी स्टिक का वजन कितना होता है? तो जो हॉकी का स्टिक होता है कितना उसका वजन होता है 43 का, इसका जो राइट आंसर क्या होगा? ये 28 आउंस होता है, इसका वेट होता है, जिसको हम लोग बोल सकते हैं। और हॉकी महिला खिलाड़ी का जो होता है वेट होता है, महिला हॉकी के जो होती हैं उनकी स्टिक का वजन कितना होता है? 23 आउंस होता है। कितना? 23 आउंस होता है, जिसको हम बोल सकते हैं छह सौ तिरपन पॉइंट जीरो थ्री ग्राम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हॉकी स्टिक में होता है, हॉकी स्टिक में होता है तो हॉकी स्टिक में क्या होता है? 44 नंबर क्वेश्चन, हैंडल एवं सॉफ्ट, हैंडल एवं स्टिक, हैंडल एवं हेड, हैंडल एवं सॉकेट। तो हॉकी स्टिक में जो होता है हैंडल एवं हेड होता है, इसका राइट आंसर है। Next question 45 number question, निम्नलिखित में से कितने कितने के मध्य हॉकी गेंद की हॉकी की गेंद का भार होता है? कितने से कितने के मध्य होता है हॉकी गेंद का भार होता है? तो उसका जो वेट होता है fifty, one fifty six gram से वन सिक्सटी थ्री ग्राम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, 46 नंबर क्वेश्चन, हॉकी में पेनाल्टी स्ट्रोक लेने के लिए कोई भी चातुर्य का उपयोग किया जा सकता है सिवाय। क्वेश्चन को फिर से घुमा दिया गया है। अभी ऊपर क्वेश्चन सेम क्वेश्चन था, बस उसमें क्या था कि उसमें यह पूछा गया था कि खिलाड़ी क्या नहीं कर सकता है, हॉकी में पेनाल्टी स्ट्रोक लेते समय खिलाड़ी क्या नहीं कर सकता था, तो उसका जो आंसर था वो हिट, इसका राइट आंसर था, हिट नहीं कर सकता था। सेम उसी क्वेश्चन को घुमाया गया है। हॉकी में पेनाल्टी स्ट्रोक लेने के लिए कोई भी चातुर्य का उपयोग नहीं, कोई भी चातुर्य का उपयोग किया जा सकता है सिवाय, सिवाय शब्द लगा दिया है, इसी पे ख्याल करना है। अक्सर हम लोग गलत कर देते हैं एग्जाम में। तो क्या नहीं कर सकता है वो सिवाय हिट, हिट नहीं कर सकता है, बाकी पुश पास कर सकता है, पुश कर सकता है, स्कूप कर सकता है और फ्लिप कर सकता है, ये तीनों चीज़ें कर सकते हैं, बट वह हिट नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 47 नंबर क्वेश्चन, वर्ष 2010 में पुरुष हॉकी चैंपियनशिप विश्व कप कहाँ आयोजित किया गया? 2010 में पुरुष हॉकी चैंपियनशिप विश्व कप कहाँ आयोजित किया गया? तो ये जो आयोजित किया गया था 47 में, ये भारत में आयोजित किया गया था। 47 का जो राइट आंसर होगा इंडिया में आयोजित किया गया था और 12वां संस्करण 2010 नई दिल्ली में खेला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिक में हॉकी कब शामिल की गई थी? तो जो ओलंपिक में हॉकी कब शामिल किया गया था, तो ये शामिल किया गया था ओलंपिक में हॉकी को 1908 में लंदन ओलंपिक में शामिल किया गया था हॉकी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, 49 नंबर क्वेश्चन, वर्ष 1998 में हॉकी विश्व कप टूर्नामेंट कहाँ आयोजित किया गया था? उन्नीस में हॉकी विश्व कप टूर्नामेंट कहाँ आयोजित किया गया था? 49 का जो राइट आंसर होगा ये हॉलैंड में आयोजित किया गया था। कहाँ पे? हॉलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अभी मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहिए, स्किप नहीं करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 50 नंबर क्वेश्चन, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए हॉकी खेल से संबंध माप का उचित समायोजन ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन पूछ रहा है, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए हॉकी खेल से संबंध माप का उचित समायोजन करिए। 50 का जो राइट आंसर होगा क्या होगा, सभी लोग बताइए इसका आंसर। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी इसका राइट, राइट आंसर होगा 100 इंटू सिक्सटी गज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, 51 नंबर क्वेश्चन, हॉकी के खेल में अंतिम आधार रेखा डी की दूरी कितनी होती है? तो जो हॉकी के खेल में अंतिम जो बेस रेखा होती है डी की दूरी कितनी होती है? 51 का जो राइट आंसर होगा 16 गज होती है। कितना? 16 गज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, हॉकी खेल के क्षेत्र की लंबाई व चौड़ाई कितनी होती है? तो जो हॉकी खेल के जो क्षेत्र होता है, जो एरिया होता है, कितनी उसकी लंबाई चौड़ाई होती है। क्वेश्चन बहुत बार रिपीट कर चुका है, 2004 में, 11 में, KVS 2017 में बार बार ये क्वेश्चन रिपीट कर रहा है। मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो 52 का जो राइट आंसर होगा option A is right answer, 91.40 metre into 55 metre इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, 53 नंबर क्वेश्चन, एक हॉकी खिलाड़ी जिसे हरा कार्ड दिखाया गया है, एक जो हॉकी खिलाड़ी है जिसे हरा कार्ड दिखाया गया है वह अस्थायी रूप से कितने समय के लिए निलंबित होगा? कितने टाइम के लिए वो निलंबित होगा? ऑप्शन ए है खेल समय के 2 मिनट, खेल समय के 3 मिनट, खेल समय के 5 मिनट, खेल समय का 1 मिनट। तो इसका राइट आंसर होगा कुल कितने टाइम के लिए, खेल का जो समय होगा उसमें सिर्फ 2 मिनट के लिए वह आउट, उसको बाहर कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, हॉकी में पुश पास दिया जाता है, हॉकी में जो पुश पास है दिया जाता है जब सहयोगी खिलाड़ी खड़ा हो, जब खिलाड़ी कहाँ पे खड़ा हो, तो जब खिलाड़ी पुश पास तब यद नाम ही है पुश पास, पुश करना है और पास करना है, तो कितनी दूर पे, थोड़ी दूर पे जो खिलाड़ी खड़ा हो उसके, उसी को क्या बोलते हैं, पुश पास बोलते हैं। इसका राइट आंसर होगा थोड़ी दूर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, 55 नंबर क्वेश्चन, 2007 अजलन शाह हॉकी प्रतियोगिता के प्रतियोगी देशों के प्रथम चार स्थानों के कोडों का उपयोग करते हुए क्रम में लिखें। क्वेश्चन पूछा आया है यूजीसी में 2007 में अजलन शाह हॉकी प्रतियोगिता के प्रतियोगी देशों के प्रथम चार स्थानों के कोडों का प्रयोग करते हुए क्रम में लिखें। तो देख लेते हैं हम लोग इसका क्रम क्या होगा। 55 का जो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। फर्स्ट ये ऑस्ट्रेलिया, फिर उसके बाद क्या है मलेशिया, फिर इंडिया और South Korea. Okay, next question देखते हैं हम लोग 66 नंबर क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन था। अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट बता दे रहा हूं आपको। 2000 जो 23 में जो हॉकी का जो पुरुष का विश्व कप हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? भारत में हुआ था। कहाँ पे? भारत में हुआ था। और कहाँ पे हुआ था 2023 में? 2023 में कहाँ पे हुआ था? भारत में। और कहाँ पे हुआ था? कलिंगा बिरसा मुंडा स्टेडियम में। कलिंगा बिरसा मुंडा स्टेडियम में हुआ था, भुवनेश्वर में। और इसका जो विनर था, विनर कौन था? विनर इसका जर्मनी था, विनर जर्मनी। और उप विजेता कौन था? ये बेल्जियम था। उप विजेता कौन था? ये बेल्जियम था। और 2027 में कहाँ पे होगा हॉकी का जो वर्ल्ड कप होगा, 2027 का जो वर्ल्ड कप होगा कहाँ पे होगा? ये जर्मनी में होगा। और सबसे अधिक बार जो मैं बता दूं, बताया हूं मैं आपको बीच में कि सबसे अधिक बार विजेता कौन था, ये सबसे अधिक बार विजेता ये पाकिस्तान था। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो आज की आप सभी लोगों को? मुझे आशा है कि शायद आप लोगों को अच्छी लगे। अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं और सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching, best of luck for your examination. Bye bye.